नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। किसानों को उनकी फसल का उचित मूल्य मिले और अधिक मुनाफा हो, इसके लिए सरकार द्वारा किसानों के लिए कई कल्याणकारी योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिनका लाभ लेकर वो कम लागत में अधिक मुनाफा कमा सकते हैं। सरकार द्वारा व्यापक स्तर पर किसानों तक इन योजनाओं को पहुंचाने का काम किया जा रहा है। यह जानकारी Samachar Express के साथ विशेष बातचीत में करनाल के उप कृषि निदेशक आदित्य प्रताप डबास ने कही। बातचीत के दौरान उन्होंने जानकारी दी कि किसानों के हित के लिए कई योजनाओं को चलाया गया है, जिससे किसान और अधिक मुनाफा कमा सकते हैं, बशर्ते हैं कि वह योजनाओं को अच्छी तरह से समझकर इन पर अमल भी करें। उन्होंने बताया कि धान के सीजन में पराली जलाने वाले किसानों से 15 लाख रुपए का अधिक का जुर्माना वसूला गया है। उन्होंने बताया कि पराली जलाने से खेत की उर्वरा शक्ति तो कम होती ही है, साथ ही साथ वहां पर रहने वाले इंसानों से लेकर पशु पक्षी तक इससे प्रभावित होते हैं, क्योंकि पराली जलाने से वातावरण प्रदूषित होता है। इसके अलावा उन्होंने जानकारी दी कि कई किसान पिछले 40 से 50 से अधिक वर्षों से एक ही तरह की खेती कर रहे हैं। यदि वह फसल चक्र को तोड़कर अन्य फसलों का भी उत्पादन करे तो न केवल उन्हें अधिक मुनाफा होगा, बल्कि सरकार की तरफ से भी अनुदान राशि प्रदान की जाती है। यदि किसी किसान को किसी भी तरह की कोई भी परेशानी अथवा समस्या है तो वह उनके विभाग में आकर संपर्क कर सकता है। विभाग द्वारा उनकी समस्याओं के निदान के लिए हर संभव प्रयास किया जाएगा। देखिए आप भी विशेष बातचीत में आदित्य प्रताप डबास ने क्या कुछ कहा।
दोस्तों, मैं हूं तरुण मदान और आप इस समय देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपको बता दूं कि मैं इस समय मौजूद हूं डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर के ऑफिस में, जहां मेरे साथ मौजूद हैं बात करने के लिए आदित्य प्रताप डबास जी। मैं आपको बताऊं, कृषि निदेशक के पद पर तैनात है और पिछले काफ़ी लंबे समय से करनाल के किसानों को जागरूक करते आ रहे हैं और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का वर्किंग स्टेटस कैसा है इसके बारे में भी किसानों को लगातार जागरूक करते आ रहे हैं। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण बात ये थी कि पराली जलाने वाला जो मामला है वो लगभग पूरा हो चुका है। किसानों के खेतों में किसानों ने जिन किसानों ने आग लगानी थी अपने खेतों में वो लगा चुके हैं। इसके बाद अब गेहूं की बुजाई का काम भी सत्तर से अस्सी फीसदी तक पूरा हो चुका है। और ज़्यादा विस्तार से जानकारी के लिए मेरे साथ इस समय मौजूद है आदित्य प्रताप डबास। मैं इनसे सबसे पहले मैं इनका स्वागत करूंगा। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है Samachar Express.
जी जी धन्यवाद।
सर, जैसा कि अभी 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 आप ही से जानकारी हमें मिली है कि गेहूं की बिजाई का काम भी सत्तर से अस्सी फीसदी तक पूरा हो चुका है और जिन खेतों में फानों में आग लगाई जानी थी वो लगाई जा चुकी है। सर, अगर हम बात करें तो इस साल सरकार ने कितना जुर्माना किया है ऐसे किसानों पर जिन्होंने फाने जलाई प्रतिबंध के बावजूद भी?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपके चैनल से माध्यम से बताना चाहूँगा कि सरकार का उद्देश्य कोई किसानों को हरास करने का, जुर्माना लगाने का कोई ऐसा नहीं है। इसमें बहुत तरह के प्रावधान रखे गए हैं। जैसे आप पढ़ते होंगे दिल्ली के अखबारों के माध्यम से, समाज दूसरे समाचार के माध्यम से कि पोल्यूशन का जो एक स्तर होता है अक्टूबर और नवंबर के महीने में, उससे बहुत सारी बीमारियाँ फैलती हैं। एनवायरनमेंट जो हमारा इतना ख़राब हो रहा है, उसको लेके बहुत सारे सुप्रीम माननीय सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश आ रहे हैं। उन सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश में विभाग को और सरकार को कार्य करना होता है। और जो निर्देश सरकार को माननीय न्यायालय ने दिए हैं, वो हेल्थ को लेकर के, पर्यावरण को लेकर के और सभी समस्याओं को देखते हुए लिए गए हैं। इसके लिए हमने एक व्यापक स्तर पर जब सीजन में कटाई से पहले लगभग जुलाई अगस्त के महीने में हमने एक व्यापक प्रचार प्रसार के लिए हर गांव के अंदर हमारी टीमें गई, किसानों को समझाया कि इसके क्या दुष्प्रभाव होते हैं और ये आज से नहीं, पिछले चार साल से कार्यक्रम चलते आ रहे हैं। उसके लिए किसानों को जो इसके उचित संसाधन हो सकते हैं पराली को निपटान के लिए, उनके मैनेजमेंट के लिए, उन सभी तरीकों से उनके बारे में बताया गया। अब बहुत सारे किसान, अब की बार आप देखेंगे कि पिछली बार हमारे यहाँ 1123 एयर फायर लोकेशन आई थी, यानी कि उन जगह को चयनित किया गया था जहाँ पे आग लग, लगी थी। इस साल कुछ लोग एजिटेटर भी थे, दूसरे लोग भी थे, लेकिन इस साल हम आग की घटनाओं की बात करें तो 1000 घटनाएं हमारे यहाँ पे हुई हैं, यानी पिछले साल से कम से कम कम आंकड़ा है। दूसरा, इसमें जहाँ सरकार ने उन किसानों को समझाने के साथ साथ वो कृषि यंत्र भी प्रोवाइड करवाए, 80% सब्सिडी पर कृषि यंत्र प्रोवाइड करवाएँ ताकि उनके माध्यम से वो फसल अवशेषों का प्रबंधन अपने खेतों में ईजिली कर कर सकें। कुछ किसान भाइयों ने कहा कि जी, कुछ संगठनों ने भी कहा कि हमें कृषि यंत्र बहुत महंगे पड़ते हैं, किसान की इसमें जो लागत ज़्यादा लगती है, तो उसके लिए भी सरकार ने योजना बनाई कि कोई भी किसान अकेला ना लेकर के गांव के अंदर एक समूह बनाए, उस समूह के अंदर 10, 20, 50, 60, 70, 80, 100 जितने भी नंबर ऑफ फार्मर होते हैं वो फार्मर हो जाएं, वो ग्रुप बना लें। ऐसे ग्रुपों को 80% तक अनुदान दिया गया। कुछ ऐसे बड़े फार्मर भी थे जिन्होंने व्यक्तिगत श्रेणी में अप्लाई किया कि जी हम तो ग्रुप बना के नहीं, हम तो व्यक्तिगत श्रेणी में अपने ये इम्प्लीमेंट लेना चाहते हैं। तो ऐसे किसानों को भी ऐसे जो कृषि उपकरण थे जो निपटान में फसल निपटान में कार्य करते हैं, उनको 50% अनुदान दिया गया। तो कहने का तात्पर्य ये है कि इस तरीके से हमने एक योजनाबद्ध तरीके से किसानों को पराली निपटान के जितने कारगर उपाय थे, चाहे वो समझाने की बात थी, उनको पढ़ाने की बात थी, उनको इसके दुष्प्रभाव को बताने के बारे में बात थी, या मशीनरी उपलब्ध करवाने के लिए बात थी कि वो किस निपटान कर सकते हैं या किस तरीके से उसको खेत में मिला सकते हैं, उसको खेत से बाहर निकाल सकते हैं, जितने उपाय थे सारे उपाय किसानों तक पहुँचाए।
उसके बाद फिर एक प्रावधान आता है कि उसके बावजूद भी कुछ किसान या कोई ऐसे आदमी हैं जो इस बात को नहीं मानते हैं या फिर भी वो वायलेशन करते हैं, तो उसमें जो प्रोविजंस होते हैं उस प्रोविजंस में उनके ऊपर जुर्माने का प्रावधान भी है और जुर्माना ना देने की स्थिति में उन्हें खिलाफ जो प्राथमिकता रिपोर्ट दर्ज कराने का वो भी प्रावधान है। तो इस तरीके से वो उस पर भी कार्य किया गया। और मैं आपको बता दूं कि इस साल पंद्रह हज़ार पंद्रह लाख पचहत्तर हज़ार रुपये जो है जुर्माना किया गया ज़िले के किसानों पे जिन्होंने पराली में आग लगाई थी। और किसान भी इस बात को समझते हैं कि उन्होंने ये काम गलत किया है और वो जुर्माना देने में कोई, मैं समझता नहीं कि किसी ने कोई बहुत बड़ी हमारे साथ ऐसी प्रतिक्रिया व्यक्त की हो। उनको ये समझ में आया कि हमने पर्यावरण को प्रदूषित किया है और इसके लिए हम इस पात्र भी बनते हैं। तो किसानों ने उस बात को माना भी है, लेकिन एक जो प्रावधान है, माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश हैं, उनकी अनुपालना भी करनी है। स्वास्थ्य स्वास्थ्य जो, क्योंकि सब देखिए पराली में जब आग लगती है तो उससे दिल्ली या चंडीगढ़ प्रभावित नहीं होता है। सबसे पहले उस गांव के लोग प्रभावित होते हैं, उस उस क्षेत्र के लोग प्रभावित होते हैं, उस गांव के बच्चे प्रभावित होते हैं, गांव के जो पशु हैं, पक्षी हैं, जो ओल्ड एज के आदमी हैं, उनको सबसे ज़्यादा उनके ऊपर इफेक्ट पड़ता है। उसके साथ साथ हमारी सोइल्स हैं, जो मिट्टी है, मिट्टी की जो हमारी तासीर है वो ख़राब हो रही है, टेम्परेचर बढ़ता है, तापमान बढ़ता है ज़मीन का। तो इस तरीके से जितने दुष्प्रभाव होते हैं वो किसानों ने कंसिडरेशन में लेके आए हैं और इस साल बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेजमेंट किया गया है। और जिस तरह से विभाग का पिछले चार साल से कृषि कल्याण विभाग का, हरियाणा सरकार का ये ध्येय है कि हम ज़िले को बिल्कुल आग मुक्त करेंगे, तो ये हम उस तरफ बढ़ रहे हैं। देखिए, एक लाख बहत्तर हज़ार हेक्टेयर एक बहुत बड़ा एरिया होता है डिस्ट्रिक्ट के अंदर, पैडी कल्टीवेशन यानी कि धान की रोपाई होती है, और उसमें से ग्यारह सौ एक हज़ार अब की बार हमारे पास एयर फायर लोकेशन आए हैं कि इतनी जगह आग लगी है, तो हमारे तो ये एक परसेंट भी आंकड़ा नहीं है। तो ऐसे जो कुछ लोग हैं उनको चाहे वो प्यार से समझाने की बात है, उनको किसी विधि से निपटाने की बात है, वो सभी तरीके किसानों को बताए जा रहे हैं। और उसके बाद भी कुछ ऐसे भी किसान होते हैं जो बात को नहीं समझते, नहीं मानते, तो वो दूसरा जो प्रोविजन है वो भी संज्ञान में लाया जा रहा है।
देखिए, आदित्य प्रताप डबास साहब ने हमें कितने विस्तार से पूरी जानकारी दी कि पराली को जो जो फाने हैं उसके प्रबंधन के लिए सरकार द्वारा क्या क्या योजनाएं बनाई गई हैं, किस तरह कृषि यंत्रों पर सब्सिडी दी जा रही है। इतना ही नहीं, किसान एक गांव के अंदर किसान अपने कुछ किसान मिलकर समूह बन, बना सकते हैं, उन पर उनको उनको भी वो कृषि यंत्र प्रदान किए जा रहे हैं अनुदान के साथ। इसके अलावा फसल पराली जलाने से वातावरण से से लेकर पशु पक्षी तक को नुकसान होता है, यह भी जानकारी हमने इन्होंने हमें दी। अब मैं बात करूंगा इनसे गेहूं के बारे में। गेहूं की सत्तर से अस्सी फीसदी की बिजाई का काम पूरा हो चुका है। डबास साहब, अब सबसे पहले आप मेरे को ये बताएं कि गेहूं की बिजाई का काम भी लगभग सत्तर से अस्सी फीसदी तक पूरा हो चुका है। इसके अलावा अब सरकार ऐसा क्या करने जा रही है या ऐसा सरकार के दिमाग क्या प्रावधान है कि जिससे किसानों को बेहतर लाभ मिल सके उनकी फसल का? क्योंकि अक्सर देखा जाता है किसान रोष जाहिर करते हैं कि उनको उनकी फसल का पूरा नहीं मिलता या जितना वो बोते हैं उतना उनको नहीं मिल पाता, जिससे उन्हें नुकसान झेलना पड़ता है, उनकी लागत मूल्य भी पूरी नहीं होती। क्या सरकार ने कोई ऐसा प्लान तैयार किया है या कोई प्लान ऐसा कोई पाइपलाइन में हो जिससे किसानों को आने वाले समय में लाभ मिल सके, उनकी लागत का उचित मूल्य उन्हें मिल सके?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि अभी जब इस साल की बीस की बात करें, एक महामारी जैसे महामारी आई है, उस महामारी को देखते हुए जब मार्च के अंदर लॉकडाउन स्टार्ट हुआ तो अप्रैल और मई के अंदर हमारी गेहूँ की फसल बन के तैयार होती है। उसके लिए जगह जगह मंडियों मंडियाँ बनाई गई है, स्थायी मंडियाँ बनाई गई ताकि लोगों को परेशानी ना हो और परेशानी उनको बेचने में कोई परेशानी ना हो। पहले जो हमारी नौ दस मंडियाँ ज़िले के अंदर है, लेकिन उसमें पैंतीस मंडियाँ बनाई गई। कहीं जगह अस्थायी मंडियाँ बना करके ड्यूटी लगाई गई, फार्मर्स को उनके पास इंफॉर्मेशन दे करके कि भी आप आ जाइए, आपका आज हम खरीदेंगे। तो एक प्रॉपर मैनेजमेंट करके लोगों के उप, जो उपज थी वो खरीदी गई। उसी प्रकार अब जैसे ये धान की कटाई का समय आया, अब जीरी मंडियों में आई थी, तो देखिए जीरी का और जो धान का दोनों, धान और जीरी या गेहूँ का जो समय होता है वो मंडी में डेढ़ से दो महीना कार्य चलता है। इन डेढ़ दो महीने में ज़िले के जितने किसान लेकर के आए उन सभी की उपज को अच्छी तरह से सरकार ने योजनाबद्ध तरीके से बना करके उनको खरीदा गया। और आज जो एक भी ऐसा किसान ज़िले का नहीं है कि जिसको कोई परेशानी हो। कई बार ऐसा होता है क्योंकि बिजाई का समय जो है वो लगभग लगभग सत्तर परसेंट किसानों का एक ही समय का होता है, कटाई भी एक ही समय करते हैं, लेकिन मंडियों में जगह जो है वो एक सीमित जगह है। उस सीमित जगह में अगर जो सभी किसान एक साथ इकट्ठे आएंगे तो उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई थोड़ा बहुत अनबैलेंस हो जाता है। लेकिन उसके बावजूद भी किसानों को कोविड के चलते हुए और कोविड दोबारा से भी पैर फैल रहा है, उसके चलते हुए मंडियों में हर प्रकार की सुविधा दी गई, सभी की फसल खरीदी गई। और इसके साथ साथ एक मेरी फसल मेरा ब्यौरा, एक पोर्टल जो पिछले दो साल से काम कर रहा है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दे करके सभी डिपार्टमेंट को ये आदेश भी दिए थे कि इसमें हर ज़िले का या हरियाणा का हर किसान इस योजना के तहत अपने आप को रजिस्टर्ड करे, पंजीकृत करे, ताकि सरकार को, विभाग को पता हो कि किस किसान ने कितने एकड़ में कौन सी फसल लगाई हुई है, ताकि उसी हिसाब से उनकी जो परचेज होनी है, उनको कब बुलाना है, कितनी उनकी पैदावार हुई है, उन सब का ख्याल रखा जाए और उनके किसी प्रकार की किसानों को कोई भी दिक्कत ना आने दी जाए। इसी प्रकार एक मेरा पानी मेरी विरासत स्कीम चलाई गई, जिसमें एक आह्वान किया गया कि भाई आप उन क्रॉपों को छोड़ दें जो ज़्यादा पानी लेती हैं। जैसे जीरी की बात करते हैं, जीरी बहुत ज़्यादा पानी लेती है। साइंटिफिक तरीके से भी ये प्रूव हो चुका है कि चार हज़ार से पाँच हज़ार लीटर पानी जो है एक किलो चावल बनाने में लगता है। तो इसमें क्योंकि हमारे यहाँ जो बारिश का औसतन जो बारिश है वो 600-700 मिलीमीटर होती है, मैक्सिमम बारिश 600-700 मिलीमीटर होती है। हरियाणा की औसतन बात करें तो 250 मिलीमीटर की ही एवरेज पूरे हरियाणा की है। लेकिन जीरी जो है धान बहुत बड़े एरिया में 14 से 15 लाख हेक्टेयर में लगाई जाती है।
तो इसमें सरकार ने लोगों को एक ऑप्शन दिया कि आप जीरी की जगह बाजरा लगाएं, कपास लगाएं, आप मक्की लगाएं, तो आपको सात हज़ार रुपये का नकद उनको बेनिफिट भी दिया गया उनके अकाउंट में। और इसके साथ साथ उन फार्मरों की जो प्रोक्योरमेंट है, यानी कि जो उनकी खरीद है, वो खरीद भी सुनिश्चित की गई, ताकि आप एक जहाँ एक पानी बचा करके अपना योगदान दे रहे हो, साथ साथ सरकार ने जो आप दूसरी फसल लगा रहे हैं, चाहे बाजरा लगा रहे हैं, कपास लगा रहे हैं, मक्की लगा रहे हैं, उसकी भी खरीद उन्होंने सुनिश्चित की गई। तो इस प्रकार से और सात हज़ार रुपये उनको एक एडिशनल भी दिया गया कि आप एक नई क्रॉप की तरफ जा रहे हैं तो हो सकता है कि आपको इस क्रॉप बदलने में, क्रॉप फसल चक्र बदलने में थोड़ा बहुत कहीं नुकसान होता है, तो सात हज़ार रुपये उसको जैसे उसको बीज बीज लेना है, दवाइयाँ लेनी है, खाद लेना है, तो उसके लिए सात हज़ार रुपये एक अच्छा एक, एक स्मार्ट अमाउंट था, हैंडसम अमाउंट था, वो किसान को दिया गया। तो इस प्रकार की सारी योजनाएं हैं। और जैसे मैंने बताया कि फसल अवशेष में में तकरीबन करनाल की मैं बात करूं तो 99 विलेज हमने चयनित किए थे, पॉइंट आउट किए थे, जिनके अंदर पंचायत को पिछले साल फ्री ऑफ कॉस्ट कृषि उपकरण दिए गए, ताकि उन कृषि उपकरणों से गांव का कोई भी किसान ट्रैक्टर ले जा करके गांव के सरपंच से मिलके, गांव के ग्राम सेवक से मिलके उनको अपने खेतों में यूज कर सके। ऐसे बहुत सारे कल्याणकारी फैसले लिए गए हैं।
सर, ये जो आपने अभी योजनाओं को अभी अभी हमें जानकारी दी है, क्या किसानों का माइंड चेंज हुआ? क्या किसानों ने फसल चक्र को बदलने का प्रयास किया? अगर हम करनाल की बात करें, करनाल सिटी की बात करें, जो करनाल में लगभग जितने भी गांव लगते हैं, यहाँ पर आपने हर एक गांव का दौरा किया, यहाँ पर लोगों को समझाया, समाचार पत्रों के माध्यम से, न्यूज़ चैनलों के माध्यम से सरकार के कल्याणकारी योजनाओं को किसानों तक पहुँचाने का प्रयास किया जा रहा है। आपको क्या लगता है कि किसानों ने अपना माइंड चेंज किया इनको लेकर?
देखिए, पिछले 40-50 साल से एक ही प्रकार की खेती लगातार होती आ रही है, धान गेहूं, धान गेहूं। तो आज उस धान गेहूं को, उस चक्कर को चलते हुए आज तीसरी पीढ़ी में किसान चला गया है। यानी कि जो उसके दादा जो खेती करते थे, फादर ने भी वही की, अब आगे बेटा भी वही खेती कर रहा है। बहुत जल्दी माइंड सेट चेंज नहीं होता है। किसानों के पास वही कृषि उपकरण, वही टेक्नोलॉजी चालीस साल से उसको उसकी आदत है। जब भी हम किसी आदमी की कोई आदत है, किसी की भी हम छुटवाते हैं, उसके तरफ लेके जाते हैं, तो थोड़ा बहुत उसको कष्ट होता है कि थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है। लेकिन किसान को ये भी सोचना चाहिए कि हम जो मेहनत कर रहे हैं, आज जो फसल चक्र को बदलने की बात कर रहे हैं, इसके नतीजे हमें आज नहीं, इसके नतीजे हमें दस साल के बाद में मिलेंगे। क्योंकि उन किसानों को सोचिए कि दस आज से बीस तीस साल पहले पानी का स्तर करनाल के अंदर क्या था, आज पानी का लेवल क्या है, क्या जैसी ज़मीनें उनके पूर्वज छोड़ के गए थे, क्या आज वही ज़मीन का स्तर है, क्या उतनी उत्पादकता ज़मीन देती है, क्या उतना उसमें से पैदावार होता है।
क्या उस तरह का जो ज़मीन के अंदर जो शक्ति थी, जो ताकत थी, क्या वो बनी रखी है? तो उसको रखने के लिए फसल चक्कर बहुत आवश्यक है। इसके साथ साथ जब तक फार्मर इस फसल चक्कर से बाहर नहीं आएगा, उस परंपरागत तरीके जो चालीस पचास साल से हम कर रहे हैं उसको नहीं छोड़ेगा, तो कहीं ना कहीं उसकी लागत भी कम हो, उसकी लागत भी बढ़ेगी और उसकी उत्पादनता भी घटेगी। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं, वैज्ञानिकों ने नई नई वैरायटियाँ निकाली हुई हैं, बहुत चीज़ें हैं। जैसे अभी मक्की का बताऊँ मैं आपको कि 1200 एकड़ में तकरीबन साढ़े छः सौ सात सौ फार्मर्स ने अब पिछले साल जिन्होंने जीरी लगाई थी, धान लगाया था, इस साल वो धान को छोड़ करके मक्की पे आई हैं। और मक्की की जो औसत पैदावार है, जो किसान, कई किसान भाई कहते थे, कुछ लोग कहते थे कि जी मक्की इस सीज़न में पंद्रह क्विंटल से ऊपर नहीं निकलती है, तो हमारे जो क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट होते हैं उसमें मक्की की जो उत्पादन आया है वो इक्कीस क्विंटल आया है। और सभी फार्मर हमारे मेरा फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर रजिस्टर्ड हैं। उन सभी किसानों को मैसेज दिए जा रहे हैं कि आप अपनी 21-22 क्विंटल जो पैदावार हुई आप मंडी में लेकर के आइए और आपकी एमएसपी पर खरीद हो रही है। जहाँ लागत कम हुई है किसान की, लागत कम हुई है, उसको समय ज़्यादा मिला है मक्का लगाने से, खेत में आग नहीं लगाई है। तो इस तरीके से जो इस तरह से फार्मर आज 1200 फार्मर्स की हम बात कर रहे हैं, 1200 एकड़ की बात कर रहे हैं, अगले साल जब इस इस तरह के किसानों को दूसरे गाँव के किसान देखेंगे, आसपास के किसान देखेंगे, तो निश्चित तौर पे उनका भी माइंडसेट चेंज होगा और वो भी इस तरफ आएंगे। कोई बदलाव एकदम से बहुत बड़ा बदलाव नहीं आता है, धीरे धीरे करके बदलाव आता है। और उस बदलाव के लिए किसान तभी विश्वास करता है जब अपने गांव में, अपने गांव के आसपास वो फसल होते हुए दे, देखता है, उस फसल की लागत को देखता है और जो फसल सरकार खरीदती है उसको देखता है, जब ये बदलाव आते हैं।
सर, अब, अब मेरा आखिरी सवाल, यदि किसी किसान को अपनी फसल लगाते समय किसी समस्या का सामना करना पड़ता है तो क्या वो आपसे संपर्क कर सकता है?
देखिए, हमारा विभाग का जो उद्देश्य है, ध्येय है, वो यही है कि कृषि विस्तार हमारे खंड स्तर पर और विलेज स्तर पर हमारे अधिकारीगण सब जगह मौजूद हैं, कर्मचारी मौजूद हैं। किसी किसान भाई को अगर जो किसी भी कोई भी समस्या आती है कृषि को लेकर के, तो किसी भी समय वो हमारे कार्यालय में विजिट कर सकता, आ सकता है, संपर्क कर सकता है और कोई भी सलाह वो ले सकता है। उस पर मैं आपके चैनल के माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि जैसे अभी गेहूं का सीज़न स्टार्ट हो रहा है, तो गेहूं के सीज़न के स्टार्ट में किसान को ये बहुत ध्यान रखने योग्य बातें हैं कि 20 नवंबर तक की जो वैरायटियां हैं, यानी कि ऐसी वैरायटियां हैं, हम इनको तीन श्रेणी में बांटते हैं, एक अग्रणी है, एक मध्यम है, एक लेट है। यानी कि उसको बिजाई के समय ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उसको ये चयन करना कि वो जिस किस्म की बिजाई, सीड की बिजाई कर रहा है उसका समय क्या है, समय के अनुसार भी बिजाई करे।
सर्टिफाइड प्रमाणित बीज ले और प्रमाणित बीज लेने के साथ साथ उसका बिल भी ले। और आगे जो एक गेहूं में एक मुख्य समस्या आती है खरपतवार की, मंडूसी की, कि मंडूसी में किसान कहता है कि उसको तीन से चार सब स्प्रे करने पड़ते हैं। तीन से चार स्प्रे करता है तब उसकी मंडूसी जा कर के खरपतवार ख़त्म होता है। मैं किसान भाइयों को कहना चाहूँगा कि इस तरफ वो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ध्यान दें। जिस दिन गेहूं की बिजाई करें उसके 21 दिन के बाद पहला पानी लगाना ना भूलें। कई किसान भाई पहला पानी जो है 30 से 32 दिन के बाद लगाते हैं, तब तक मंडूसी मजबूत हो जाती है, उसको ताकत मिल जाती है, गेहूं के बराबर खड़ी हो जाती है। तो पहला पानी चाहे उनके खेत में नमी है या नमी नहीं है, वो पहला पानी बिजाई के 21 दिन पर ज़रूर लगाएं। और पहला स्प्रे मंडूसी की रोकथाम, खरपतवार रोकथाम के लिए वो 35 दिन के बाद पहला स्प्रे हाथ की मशीन से ज़रूर करें। 200 लीटर पानी मिला करके स्प्रे करें। जो मंडूसी की समस्या है, तीन स्प्रे चार स्प्रे करने की समस्या है, वो समस्या 80 परसेंट तक किसानों की ख़त्म हो जाएगी। किसान भाई सबसे बड़ा जो करते हैं वो ये लैप्स यही करते हैं कि वो पहले पानी जो 21 दिन पे पहला पानी देना बहुत ही अनिवार्य है, उस पानी को छोड़ के 30 से पैंतीस दिन पे देते हैं। ये छोटी छोटी बातें हैं। फिर वो किसी प्राइवेट दुकानदार के पास जाते हैं, प्राइवेट दुकानदार उन्हें कहता है कि जी आपकी दवाई ले जाइए मंडूसी की, आपकी सारी मंडूसी ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरीके से किसान की लागत बढ़ती है। वो इस तरह के छोटे छोटे प्रयोग करने के लिए विभाग से मिल सकता है, विभाग से मिल करके विचार विमर्श करके उनसे सलाह मशवरा करके इस तरह की जो योजनाएं हैं उन योजनाओं का फ़ायदा उठा सकता है, सलाह ले सकता है और अपनी लागत को कम कर सकता है।
ये देखिए, ये थे हमारे साथ डिप्टी डायरेक्टर आदित्य प्रताप डबास जी, जिन्होंने हमें विस्तार से जानकारी दी। मैं भी अपने किसान भाइयों से अपील करना चाहूँगा कि कृषि विभाग कृषि विभाग उनकी मदद के लिए चौबीस इंटू सेवन यानी कि चौबीसों घंटे तैनात है, चौबीसों घंटे उनकी उनको परामर्श देने में। और इसके अलावा डबास साहब ने हमें बताया कि किस किस तरह से गेहूं की फसल को में लागत कम और उत्पादन को बढ़ाने के लिए किसान भाइयों को क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए। मैं भी अपने चैनल के माध्यम से सभी किसान भाइयों को अपील करूंगा कि इस खबर को ज़रूर से ज़रूर देखें, क्योंकि ये अब ये उनके फ़ायदे की खबर है और कृषि विभाग द्वारा हमें हमें समय हमने हमें अच्छा समय दिया गया, हमें विस्तार से जानकारी दी गई। और मैं एक बार फिर से डबास साहब का धन्यवाद करता हूँ। डबास साहब धन्यवाद। और मैं Tarun Madan, senior camera person Sunny Chaudhary के साथ Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.